देवराज, देखा आपने, महराज हिमवन्त कंदरा से अकेले ही लोड रहे हैं इसका अर्थ ये है कि शैल पुत्री ने कंदरा में ही रुकने गंडर ने लिया है ये तो बहुत अच्छी बात है देवराज निश्चित रूप से बहुत ही शुप घटना क्रम है ही जब महादेव और मा कंदरा में एक दूसरे के सामने होंगे तो दोनों साथ ही अपने उपस्थिती का आभास पाने की एक दूसरे को देखने की संभावना भी बढ़ जाएगा और ऐसा होते ही शक्ती शिव को और शिव शक्ती को अवश्य पहचान लेंगे और उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा सती के आतमदा के बाद महादेव केवल निश्करिये ही नहीं हुए हपितू संसार से विरक्त भी हो गए और इन्हें इस्तिती से भार लाने के लिए शैल कुत्री के लिए आसान नहीं होगा क्योंकि मा को तो पूर्व जन्म की कोई समर्ती ही नहीं है वो तो यह भी नहीं जानती कि वो जिनकी सेवा कर रही है वो कौन है नहारायन, नहारायन माँ, देवी शहर्पुत्री उस सम्में अपने अवतार में थी उन्होंने महादेव को देखा भी नहीं था, इसलिए वो महादेव को पहचान नहीं पाई परन्तु महादेव को या अभास क्यों नहीं हुआ कि जो उनके सामने है वो और कोई नहीं, बल्कि स्वेम उनकी प्रांग प्रिया देवी सती का ही दूसरा अवतार है और शर्ण भर के लिए सही, परन तो महादेव ने देवी शहल पुत्री का स्वर भी सुना था तो फिर वो अपने शक्ती के अवतार को पहचान क्यों नहीं पाई मा उसके लिए तुम्हें महादेव की अवस्ता को समझना पड़ेगा सुपर सती के जाने के बाद वो इस संसार से विरक्त हो गए था किसी प्रकार की भावना का अनुभव करन उनके लिए संभव नहीं था कोई बंधन उन्हें बांधना तो दूर छूतक नहीं सकता था आँखे खुली होने पर भी वो इस संसार के किसी भी दिर्शे को देखने में असमर्त बस वे अपने भीतर के प्रकाश को ही देखते रहते उसी में खोई रहते ऐसी अवस्ता में उनके ध्यान को आकर्षित करने के लिए, उनके मन में अपना स्थान बनाने के लिए, शैल पुत्री को बहुत, तब, जब, और रत की आफशक्ता था, उसके बाद ही वे अपने चिरसाथी की प्रिया कहलाने के योग्ये बन सकती थी. इसलिए उन्होंने ऐसा करना आरम कर दिया. वापराधम वितम विहितम वासर्वमेत कश्मस्व जय जय करूणावधे श्री महादेव शंभो महा का सेवा भाव तो अद्भूत है पल-पल बढ़ता पगिये उमाका शबत करेने चली मिला अनुपमे सैयोग अनुखा को जाज ये बोनर मिला व्याह को ये लिदे और इंदे लेना पारवती शिव मिलेंगे आँ होगा मंगल पल वो अलो के कल पारवती शिव मिलेंगे आँ पारवती शिव मिलेंगे आँ उमा समक्ष खड़ी और शिवने आँखे जो मूदी तोनों हे अन्भेके और मिला अपरवती एक और देवी पारवती शिव के इतने निकट होकर भी उनसे दूर थी और दूसरी और भ्रह्मदेव से वर्दान पाकर तार का सुर अत्यन थे निडर और निरंकुष हो गया था स्वयम को भगवान समझने लगाओ आस्वल्प्री ओर भीजर लुड़े जड़ाओ झालाओ झालाओ प्रुड़े झालाओ स्कुड़े जड़े यह जाए स्वेवार जड़ी ओर्वाध तो फिर ये यक किसी अस्तुति के लिए होनी चाहिए नहीं बोलोगे तो फिर ये लो आपकी सुति के लिए अपने ब्राओं की रक्षा करना चाहते हो तो बनो ओंदार का सुराई नमस ओंदार का सुराई नमस ओंदार का सुराई नमस बौच्ऽाहाः! बौन küç lacking ओम निर्भादा कमा इंधर सैना सुखाहा ओम साइना सुखाहा ओम साइना सुखाहा ओम साइना सुखाहा कि यह क्या नड़ हो रहा है नारे अस्तान असे उस्तान तो ते रुकने नहीं चाहिए कि तार काशूर हर मनश-देवों से उनकी सिथि और शक्ति छिए ज़ा था और हर्याग्य की आउति का फ्वल खुद लेता रहा है यग्य की आउति ही हमारा आहार है और उसी आहार से हमें ओर्जा मिलती है और यदि इसी प्रकार तार्का सुर के लिए यग्य होते रहे तो हमारा तो आहारी स्तमाप्त हो जाएगा तार्का सुर का अत्या चार दिन परती दिन बढ़ता जा रहा है इसका अंत केवल महादेग और पारवती के मिलन से ही संभाव हो सकता है इतने निकट हुकर भी ये दूसर से कितने अनभैक्य है महादेव तो विरक्त थे ही इनकी सेवा करते करते महतापारवती भी इनकी जैसे ही हो गईगी ध्मचालनी की तरह अपना जीवन व्यती करें जब तक इन दोनों के बीच प्रेम उत्पन नहीं होगा ये एक दूसर को पहचानेंगे नहीं इनका विवार नहीं होगा तब तक इनका पुत्र भी चनम नहीं ले पाएगा और उस शन पक संसार को तरकसुर के अप्रचात जहने पड़ेंगे हमें किसी भी मूल्य पर महादेव को विरक्ति की इस्तिती से बाहर निकालना होगा देवराज इस पूरी स्रिष्टी में केवल एक ही सामर्थवान है जो इस कारे को कर सकता है काम देव परन्तु देवराज क्या काम देव मानेंगे क्या है प्राव प्राकर ठाल प्रिये प्रिये रती प्रिये रती कहां है आप प्रिये रती कहां है आप प्रिये रती कहां है आप बड़े कजिरारे एक जलक जोदेगे कोई कनवन जीवन हार हारे तो आप यहां है स्वामी आप क्या हुआ प्रिये आपके मुख पर उदासी क्यों चाहिए ना जाने क्यों आज अध्यन पिछले तनुभफ कर रहे हुआ मन में विचित्र सी अशान्ती है ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे कोई कोई बहुत बड़ा अनिष्ट होने वाल है मेरी प्रताई आप भी भड़ा रही है बहुत चिंता करती हैं आप जब तक हम आपके साथ हैं तब तक कोई अनिष्ट नहीं हो सकता किंतु स्वामी कामदेव आपका स्वाख है प्रणाम देव लच लगता है पूरी स्रिष्टी में बस आप दोनों ही हैं जिनके नित्य कर्म पर तारका सूर के अत्याचार का कोई प्रभाव नहीं पड़ा है ऐसी बात नहीं है देवराज मुझे जब भी अनुचित इच्छा का अभास होता है उसके फलिपूत होने के कारणा दुख, बुराई, अत्याचार को बढ़ता हुआ देखता हूं तब मुझे बहुत दुख होता है तो पर उस दुख को दूर करने के लिए आप कुछ करते क्यों नहीं काम देए देवराज जब आप सभी देवता मिलकर उसे नहीं रोक पाए तो मैं उसे कैसे रोक सकता हूं आप संसार की सभी प्राणियों में काम भावना को जागरित करते हैं पर इस समय उस भावना को जागरित करना जहां सबसे अधिक आवश्यक है वहां आपके होते हुए भी विरक्ति क्यूं है काम देव हमने देवरशी नारत की सहायता से बहुत कठनाईयों के बाद देवी पारवती और महादेव को निकट पहुँचाने की विवस्था की थी पर यदी महादेव समाधी से ध्यान हटाकर उनकी ओर देखेंगे नहीं तब तक उनका मिलन कैसे होगा उनका विवा कैसे होगा और फिर और उस भुत्र का जन कैसे होगा जो तार का सुर का वद करने में सक्षम होगा आप सीधे शब्दों में अपनी बात रखेंगे, तो हमें भी समझने में असानी होगी, देवराज. क्या आप एक्षा है आपको मेरे पती से? आपको अपने कर्तव्वे का पालन करना होगा कामदेव. महादेव को विरक्ति के अवस्था से बाहर लाना होगा. और ये तभी समभव है जब आप उन पर अपने काम बाण का प्रियोग करेंगे. मही देवराज. ये समभव नहीं. जब साधारन योगी भी अपने मन पर नियंतरन पालेता है, तब उन पर मेरा कोई प्रभाव नहीं पड़ता. और फिर आप जिनकी बात कर रहे हैं, वे तो आधी योगी हैं. स्वेम महादेव, मैं उनकी समाधी को कैसे भंग कर सकता हूँ. जदी आप नहीं करेंगे, तो फिर कौन करेंगा काम देग? दान वीर की परिक्षा, दान के समय होती है. शूर वीर की परिक्षा, रण भूमी में. रिस्त्री की परिक्षा तब होती है, जब उसका पती आसमर्थ हो जाए, और मित्र की परिक्षा तब संभव है, जब उसके मित्र पर विपत्ती चाही हो. हाँ मैं मानता हूँ मैं मानता हूँ कि मैं देव राज इंद्र हूँ पर आपके साथ सदैव मैंने एक मित्र के समान वैवार किया है यही समझ लीजिए कि आज आपको अपनी मित्रता की परिक्षा देनी है पर इसमें मेरा कोई स्वार्थ नहीं है काम दे इस जगत के कल्यान के लिए आवश्यक है और आपने तो ये बात सुनी ही होगी कि तारका सुर रिश्यों से अपने पूजा आरंप करवा चुका है यदि आप चाहें तो मैं उन रिश्यों के तब को भंग कर सकता हूँ उस तार का सुर को काम वासना में लिप्त कर सकता हूँ परंतु महादेव उनकी समाधी को भंग करना या मेरे समर्थ में नहीं और इस दुस्साहस का केवल एक ही परिनाब होगा विनाश शमा कीजे देवराच किन्तु मैं अपने पती को इतने बड़े संकट का सामना करने नहीं दे सकती तो फिर हमें भी छमा कीजे देवी रधी पर संकट का सामना तो इन्हें करना ही पड़ेगा यदि महादेव पर अपने काम बाण का प्रियोग करके ये अपने कर्तव का पालन नहीं करेंगे तो स्वयम मैं इनके लिए संकट बन जाओंगा अभी तक एक मित्र की तरह इनसे विंति कर रहा था पर अब पर अब देवराज होने के नाते मैं इन्हें आदेश दूँगा और मेरी आधिया का नापालन करने का केवल एक ही अर्थ होगा दंद प्रभू इंदर देव ने ये उच्छित नहीं किया था वो जान बुझ कर काम देव के प्राण संकट में डाल रहे थे नहीं मूशक जी देवराज जो कर रहे थे वो संसार के कल्यान हेतू कर रहे थे उनके पास इसकी अतिरिक्त और कोई विकल्प नहीं था तो क्या देवराज इंदर की बात माने काम देव ने ? क्या तारका सुर के अंध का आरम हुआ ? झाल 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 झाल